अनंतनाग में चल रहे सेना के ऑपरेशन का आज पांचवा दिन है। सेना ने आतंकियों के खिलाफ जबरदस्त डेरा डाल दिया है और अब तक एक आतंकी ढेर हो चुका है। आसपास के जिलों को भी अलर्ट पर रखा गया। अभी भी कोकरनाग के जंगलों में आतंकियों के छुपे होने की खबर है। सेना ड्रोन से बम बरसा रही है और यहाँ रुक रुक कर फायरिंग भी हो रही है। इससे पहले भारतीय जवानों ने पहाड़ी इलाके पर रॉकेट लॉन्चर से हमला किया था। सेना के 10 स्पेशलाइज्ड दस्ते इस आतंकवाद रोधी अभियान में जुटे हैं। शनिवार को ही northern army commander lieutenant general Upendra Dwivedi ने ग्राउंड जीरो पर पहुंचकर हालात का जायजा लिया था। अनंतनाग के जिस कोकरनाग में यह ऑपरेशन चल रहा है वो हाई एल्टीट्यूड एरिया है, जहां चारों तरफ पहाड़ियां, बड़ी-बड़ी झाड़ियां और आतंकी इसी का फायदा उठाकर यहां छिपे हैं। पिछले चार दिनों से अनंतनाग के ये जंगल गोलियों की आवाज़ से कांप रहे हैं। दहशतगर्दों के खात्मे के लिए जमीन से लेकर आसमान तक मिशन जारी है। सुरक्षा बल बुधवार से ही आतंकवादियों की तलाश में जुटे हैं, जिनकी संख्या दो या तीन बताई जा रही है। आतंकवादियों को ट्रैक करने और उन्हें मार गिराने के लिए ड्रोन और हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल किया जा रहा है। आज सुबह भी सुरक्षा बलों ने जंगल की ओर गोलीबारी की। दरअसल यह एक दुर्गम इलाका है और वन क्षेत्र में कई गुफा जैसे ठिकाने भी हैं और उन पर हमला करने के लिए उनके स्थानों का पता लगाने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा है। शुक्रवार को सुरक्षा बलों द्वारा ऐसे ही एक ठिकाने पर गोलीबारी की गई तो फोन फुटेज में एक आतंकवादी को छिपने के लिए भागते हुए नजर आया था। सेना के northern commander lieutenant general Dwivedi ने शनिवार को मुठभेड़ स्थल का दौरा किया। लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी को ग्राउंड कमांडरों द्वारा ऑपरेशन की जानकारी दी गई। अधिकारियों ने बताया कि कमांडर ने उस ड्रोन का निरीक्षण किया जिसका इस्तेमाल क्षेत्र का सर्वेक्षण करने और आतंकवादियों पर नजर रखने के लिए किया गया था। उन्होंने ऑपरेशन के तैनात सैनिकों से बातचीत की। पुलिस का मानना है कि दो से तीन आतंकवादी वन क्षेत्र में फंसे हुए हैं, क्योंकि बलों ने कड़ी घेराबंदी कर रखी है। इसके अलावा सेना और जम्मू कश्मीरी पुलिस को इस बात की पुख्ता जानकारी थी कि बारामूला के उरी सेक्टर में कुछ आतंकी घुसपैठ करके देश की सीमा में घुस रहे हैं। खबर मिलते ही सुबह सेना और पुलिस ने अभियान शुरू किया और एक एक करके तीन आतंकियों को ढेर कर दिया। सेना की ओर से जारी बयान में कहा गया कि आतंकियों के खात्मे के बाद जब उनकी डेड बॉडी को रिकवर की जा रही थी तब पाकिस्तान की ओर से फायरिंग की गई। हालांकि पाकिस्तानी गोलीबारी में कोई घायल नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तान का आतंकपरस्त चेहरा एक बार फिर दुनिया के सामने आ गया है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।